सो हेलो दोस्तों, welcome to my channel. So दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि इस 28 September के अपडेट में क्या क्या चीज़ें नई आई हैं और किन किन कैरेक्टर की पावर को कम कर दिया गया है। सो दोस्तों, हमारा जो पहला अपडेट है वो है क्लास स्क्वाड में। क्लास स्क्वाड में आपको एम फोर ए वन की गोल्डन कलर की स्किन देखने को मिलेगी, जो कि आपको रिवार्ड के तौर पर मिलेगी। और जो जैसा कि आप जानते हैं हमेशा कुछ ना कुछ रिवार्ड मिलता ही है। और जो दोस्तों हमारा तीसरा अपडेट है, तीसरा अपडेट जो है हमारा वो एयर ड्रॉप में है। एयर ड्रॉप आपको अब वेंडिंग मशीन की तरह देखने को मिलेगा, ना कि पहले की तरह बॉक्स की तरह। सो दोस्तों, आपको वेंडिंग मशीन से ही सारा सामान लूट करना है। और जो हमारा तीसरा अपडेट है, तीसरे अपडेट में हमारे कुछ कैरेक्टर की पावर पावर को कम कर दिया गया है, जिसमें Chrono और मंकी, andru और सीरू हैं। तो दोस्तों Chrono की जो जो पावर कम हुई है वो है मूवमेंट स्पीड पहले पंद्रह सेकंड पंद्रह परसेंट थी, अब वो दस परसेंट कर दी गई है। और जो दूसरे दूसरे जो पावर कम हुई है वो है स्किल ड्यूरेशन, उसकी स्किल ड्यूरेशन आठ सेकंड थी, अब वो पाँच सेकंड कर दी गई है। और उसके कूल टाइमिंग एक सौ सत्रह सेकंड से दो सौ बीस सेकंड कर दी गई है। तो दोस्तों Chrono की पावर जो कम हुई है वो है मूवमेंट स्पीड। मूवमेंट स्पीड पहले पंद्रह परसेंट थी, अब उसको दस परसेंट कर दिया गया। और दूसरा जो पावर कम करी गई वो है स्किल ड्यूरेशन। स्किल ड्यूरेशन पहले अट्ठा आठ सेकंड थी, अब उसको पाँच सेकंड कर दिया गया है। और जो तीसरी अपडेट है वो Chrono में वो है कूल डाउन। कूल डाउन पहले 117 सेकंड तक था, अब उसको 220 सेकंड तक कर दिया गया है। और जो दूसरा अपडेट है वो है wukong में। wukong में जब आप wukong की पावर को एक्टिवेट करते थे तब आप उसको जब रन कराते थे तो वो कुछ दूर तक थोड़ा सा फास्टली जाता था, अब वो स्लो भागेगा अगर आप उसको एक्टिवेट करके भागोगे तो। और जो तीसरी अपडेट है वो है andru में। andru में जब andru का आपने देखा होगा, andru character में आपको डबल शील्ड की आर्मर आपको देखने को मिल जाती थी, लेकिन अब उसकी वो काफ़ी मजबूत हो जाती थी अगर डबल शील्ड करके। अब उसकी जो प्रोटेक्शन पावर है उसको घटा दिया गया है। आपको अब अगर andru यूज़ करते हो तो आपको अब डैमेज ज़्यादा पड़ेगा इसका मतलब। और जो फोर्थ चेंजेस है सीरू में, सीरू की पहले कूल डाउन पावर बीस सेकंड थी, अब उसको दस परसेंट कर दी गई है, दस सेकंड। सो दोस्तों यही यही अपडेट था जो कि कुछ कैरेक्टरों में करी गई है और वो उनकी सिर्फ पावर को कम करा गया है बस, जो कि कुछ प्लेयर्स के लिए अच्छी बात है, कुछ प्लेयर्स के लिए बुरी बात है। सो दोस्तों जो अगला अपडेट है वो है अपनी ट्रीटमेंट गन के ऊपर। ट्रीटमेंट गन आपको अब लॉन्ग रेंज के तौर पे देखने को मिलेगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख ही सकते हैं, काफ़ी बड़ी साइज़ में आपको देखने को मिलेगी अब गेम गेम में। आ, इस इस ट्रीटमेंट गन से आप अपने प्लेयर को 70 मीटर के अंडर में कहीं पे भी अगर वो रहे तो आप उसको हील कर सकते हैं। बस इस गन का यही फ़ायदा है कि यह लॉन्ग रेंज में आने लगी है। और दोस्तों इसके बाद जो अपडेट आने वाला है यानी कि फिफ्थ नंबर पे, फिफ्थ नंबर पे जो अपडेट आएगा उस पर हर किसी को कुछ ना कुछ रिवार्ड मिलेगा जो कि बोयर डे होगा नवंबर 20 को। यहाँ पे आप देख सकते हैं कमिंग सून लिखा हुआ है नवंबर 20 को। इस अपडेट में कि सबको कुछ ना कुछ ज़रूर मिलेगा। दोस्तों अगला जो अपडेट होने वाला है वो काफ़ी झक्कास होने वाला है और काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। सो दोस्तों अगला जो अपडेट है वो है क्राफ्ट लैंड। सो दोस्तों इसमें आप आ, अपने खुद से ही जो उसमें घर वर दिए होते हैं उसको आप एडिट करके खुद से क्राफ्ट करके बना सकते हो, जैसे माइनक्राफ्ट में करते हैं। दोस्तों आज के लिए बस इतने ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अगर और भी वीडियो अगर चाहिए किसी भी टॉपिक पे प्लीज़ कमेंट।